हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो लेक्चर में। और देखिए इस वीडियो लेक्चर में हम इस क्वेश्चन को सोल्व करेंगे। और देखिए क्वेश्चन के according second, third and fourth moment about the mean. यहाँ पर देखिए माध्य के सापेक्ष आघूर्णों की बात कही गई है। और देखिए सेकंड, थर्ड और फोर्थ मोमेंट किस तरह से है, three, zero and twenty six respectively. और देखिए हमें यहाँ पर क्या बताना है, by using moment find the skewness and kurtosis. तो यहाँ पर देखिए हमें Moments का यूज करना है, आघूर्णों का यूज करना है और आघूर्णों की सहायता से ही वैषम्य और ककुदता हमें ज्ञात करनी है, Skewness एंड kurtosis. और देखिए यहाँ पर मोमेंट से रिलेटेड जो भी देखिए फॉर्मूले हैं, देखिए एक तो बीटा वन होता है, मैं आपको बता चुका हूँ पियर्सन कोफिशिएंट्स होते हैं, Karl Pearson coefficients, beta one and beta two. तो देखिए beta one beta two, beta one क्या होता है, mu three square upon mu two cube, और ये होता है देखिए mu four upon mu two square. इसकी हेल्प से हम Skewness को चेक करते हैं और इसकी हेल्प से हम kurtosis को हम चेक करते हैं। दोनों बातें मैं आपको बता चुका हूं। और यहाँ पर देखिए जब नेगेटिव Skewness की बात आती है तो बीटा वन की वैल्यू कभी भी नेगेटिव नहीं होती, इसलिए Skewness के लिए हम क्या निकाल लेते हैं, गामा वन निकाल लेते हैं, जो होता है देखिए रूट बीटा वन। और यहाँ रूट बीटा वन जब हम कैलकुलेट करते हैं तो इस तरह से देखिए mu three upon root mu two cube, इस तरह का रिजल्ट हमें मिलेगा। इसका जब हम स्क्वायर रूट लेंगे तो यहाँ पर देखिए म्यू थ्री की वैल्यू यहाँ पर नेगेटिव हो सकती है, तो यहाँ पर जब गामा वन नेगेटिव होता है तो नेगेटिव Skewness, ऋणात्मक विषमता, और गामा वन की वैल्यू जब पॉजिटिव होती है तो यहाँ पर पॉजिटिव Skewness होगा, धनात्मक विषमता होगी। और गामा वन की वैल्यू जीरो हो जाती है तो हम कहते हैं कोई Skewness नहीं है, सिमेट्रिक कर्व है, सममित वक्र है। तो देखिए गामा वन के बेस पर हम क्या करते हैं, Skewness को मेजर करते हैं। तो ध्यान रहे जब भी Skewness की बात आ जाती है तो Skewness को बीटा वन से आप मेजर न करें, है ना। Skewness को आप किससे मेजर करोगे, गामा वन से, ठीक है, क्योंकि बीटा वन की वैल्यू कभी नेगेटिव नहीं होती, इसलिए गामा वन की यहाँ पर रिक्वायरमेंट होती है। अब देखिए यहाँ पर हम बात करते हैं बीटा टू की। बीटा टू की हेल्प से हम kurtosis को मेजर करते हैं। और देखिए यहाँ पर दो तीन केस हमें ध्यान रखना होता है। बीटा टू की वैल्यू अगर थ्री के इक्वल आ जाती है तो हम क्या कहते हैं, सिमेट्रिक कर्व है। बीटा टू की वैल्यू ग्रेटर देन जी थ्री आ जाती है तो हम क्या कहते हैं, हम कहते हैं वो leptokurtic है, नुकीले शीर्ष वाला है। और देखिए बीटा टू की वैल्यू अगर तीन से कम आ जाती है तो हम कहते हैं platykurtic है, चपटे शीर्ष वाला। तो देखिए बंटन वक्र प्रसामान्य है, नुकीले शीर्ष वाला और चपटे शीर्ष वाला। तो यहाँ पर देखिए ये तीन बातें मैंने आपको बताई थी बीटा टू की वैल्यू के बेस में। अब यहाँ पर देखिए बीटा टू के स्थान पर हम गामा टू का यूज भी कर लेते हैं। गामा टू क्या होता है, बीटा टू माइनस थ्री। और इन तीनों केसेस में देखिए इस केस में गामा टू जीरो होता है, इस केस में जब बीटा टू की वैल्यू तीन से बड़ी होती है तो गामा टू यहाँ पर जीरो से बड़ा होता है और यहाँ गामा टू जीरो से छोटा होता है। तो यहाँ पर देखिए गामा टू को हम किससे कंपेयर करते हैं kurtosis के लिए, जीरो से, और बीटा टू को किससे कंपेयर करते हैं, थ्री से। ये बात आपको स्पेशली ध्यान रखनी है। बीटा टू की वैल्यू थ्री आ जाए या गामा टू की वैल्यू जीरो आ जाए, कर्व की नेचर सेम होगी। इन दोनों कंडीशन में सेम होगी, इन दोनों कंडीशन में सेम होगी। तो यहाँ पर देखिए kurtosis को मेजर करने के लिए आप बीटा टू भी ले सकते हो, गामा टू भी ले सकते हो। इससे हम उसकी नेचर को एक्सप्लेन कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं कि कर्व किस तरह का है। तो यहाँ पर ये बात आपको ध्यान रखनी है, बीटा टू को थ्री से और गामा टू को हम जीरो से कंपेयर करते हैं। चलिए तो देखिए ये तो मैं हटा देता हूँ और यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे जो भी हमें दे रखा है। चलिए तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लिखें आप, according to question given that क्या दे रखा है। देखिए एक हमें यहाँ पर दिया है mu two, mu three and mu four, moments about mean, माध्य के सापेक्ष आघूर्ण हमें दे रखे हैं। और देखिए माध्य के सापेक्ष जो आघूर्ण है, Moments about मीन, एक हमें म्यू टू दिया है, सेकंड एक म्यू थ्री हमें दे रखा है और एक म्यू फोर भी यहाँ पर गिवन। देखिए इनकी वैल्यूज हमें क्या दे रखी है, three zero twenty six respectively, three zero twenty six, ये है थ्री, ये है जीरो और ये है ट्वेंटी सिक्स। और इनके बेस पर देखिए हमें एक तो Skewness देखनी है और एक kurtosis हमें देखना है। तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे किसकी, Skewness की, वैषम्य की हम बात करेंगे, जिसे हम विषमता भी कहते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो हमें Skewness निकालना है वो किस पे बेस्ड होना चाहिए, देखिए Moments पे। तो यहाँ पर देखिए Moments का मतलब आघूर्ण, जो भी आघूर्ण पे आधारित जो भी हम विषमता का मापन करते हैं बीटा टू बीटा वन की हेल्प से। तो Skewness को मेजर करने के लिए बीटा वन का यूज करते हैं और kurtosis के लिए बीटा टू का। तो सबसे पहले यहाँ पर हम किसे कैलकुलेट करेंगे, बीटा वन को। तो देखिए बीटा वन होता क्या है, mu three square upon mu two cube.
तो यहाँ पर देखिए इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी जीरो, और यहाँ डिनोमिनेटर में देखिए mu two cube that is three की पावर थ्री। तो देखिए zero upon non zero final zero. Numerator में जीरो आ जाए तो एक बार डिनोमिनेटर को भी देख लिया करो, कभी कभी ऊपर भी जीरो होता है नीचे भी जीरो होता है, तो फिर वो जीरो नहीं आता है, वहाँ पर अनडिफाइंड केस हो जाता है। चलिए तो बीटा वन क्या हो गया जीरो, और मैंने आपको बताया था आप जब भी Skewness देखें तो गामा वन से ही देखें, हालांकि यहाँ तो बीटा वन जीरो है तो गामा वन भी जीरो है, सिमेट्रिक कर्व है, सममित वक्र है। गामा वन होता क्या है देखिए रूट बीटा वन, और रूट बीटा वन क्या हो जाएगा देखिए ये फाइनली यहाँ पर जीरो हो जाएगा। यहाँ पर देखिए बीटा टू की वैल्यू नेगेटिव नहीं होती इसलिए हम गामा वन निकालते हैं, वैसे तो जीरो है या नेगेटिव तो आएगा नहीं, तो हम क्या कह सकते हैं यहाँ पर curve is symmetric. Gamma one zero होते ही हम क्या कहेंगे जो डिस्ट्रीब्यूशन कर्व है वो सिमेट्रिक है। तो यहाँ पर कर्व इज नॉर्मल, नॉर्मल भी कह सकते हो, standard curve भी कह सकते हो और सिमेट्रिक कर्व भी कह सकते हो, है ना, सममित वक्र, मानक वक्र, प्रसामान्य वक्र, एक ही बात है। तो देखिए Skewness हमने देख ली, यहाँ पर कोई Skewness नहीं है, Skewness एब्सेंट है। और यहाँ पर अब हम आगे बढ़ेंगे, अब हम बात करेंगे किसकी, kurtosis की। और देखिए kurtosis के लिए हम सबसे पहले क्या कैलकुलेट करते हैं, देखिए बीटा टू, और बीटा टू होता क्या है देखिए mu four upon mu two square. Mu four की वैल्यू यहाँ पर ट्वेंटी सिक्स है और देखिए म्यू टू कितना है यहाँ पर थ्री, तो ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर दैट इज नाइन। देखिए ट्वेंटी सिक्स को हम नाइन से डिवाइड कर लेते हैं, तो यहाँ पर देखिए टू टाइम पॉइंट और यहाँ पर एट, तो एट टाइम ये लीजिए। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से हमें बीटा टू की वैल्यू क्या मिली है टू पॉइंट एट एट और which is less than three, यह तीन से कम है। और देखिए less than three, beta two less than three हो या फिर gamma two less than zero हो, एक ही बात है, दोनों से एक ही रिजल्ट मिलता है। तो यहाँ हम क्या कह सकते हैं लेस देन थ्री है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह का कर्व होता है, ये है देखिए ये है नॉर्मल कर्व और ये लेप्टो और ये है देखिए प्लेटी। नुकीले शीर्ष वाला, प्रसामान्य और चपटे शीर्ष वाला, इसके लिए क्या होता है देखिए ये काफ़ी ऊपर है तो हम यहाँ पर ग्रेटर देन थ्री, ये बहुत नीचे है तो देखिए लेस देन थ्री और ये बिल्कुल बैलेंस है तो इक्वल थ्री।
और यहाँ पर देखिए बीटा टू ग्रेटर देन थ्री, तो फिर यहाँ पर गामा टू इक्वल जीरो, और यहाँ गामा टू ग्रेटर, एक मिनट, यहाँ ऊपर तो क्या होगा देखिए, ग्रेटर देन के करस्पॉन्डिंग तो ग्रेटर देन होगा, यहाँ जीरो के करस्पॉन्डिंग जीरो, लेस देन के करस्पॉन्डिंग लेस देन। तो देखिए ये सब बातें हम काफ़ी पहले देख चुके हैं। बीटा टू लेस देन थ्री होता है तो यहाँ पर देखिए चपटे शीर्ष वाला platykurtic, और यहाँ बीटा टू ग्रेटर देन थ्री होता है तो ये नुकीले शीर्ष वाला होगा, leptokurtic होगा, और बीटा टू थ्री के इक्वल होगा तो हम कहेंगे सिमेट्रिक होगा, नॉर्मल कर्व होगा। तो गामा की हेल्प से भी हम देख सकते हैं गामा टू की वैल्यू होती क्या है, बीटा टू माइनस थ्री। गामा टू को जीरो से कंपेयर और बीटा टू को थ्री से कंपेयर करते हैं, तो बीटा टू को हम थ्री से कर लेते हैं कंपेयर, एक ही बात है, गामा टू की कोई ज़रूरत नहीं है। लेकिन Skewness में तो आप गामा वन से ही कैलकुलेट करें, है ना, वहाँ नेगेटिव पॉजिटिव की प्रॉब्लम रहती है। चलिए तो यहाँ पर देखिए लेस देन थ्री मिला है तो हम क्या कहेंगे, डिस्ट्रीब्यूशन कर्व किस तरह का है, platykurtic की फॉर्म में है, चपटे शीर्ष वाला, अतः बंटन वक्र चपटे शीर्ष वाला, चपटापन ज्यादा है देखिए प्लेटी। तो देखिए यहाँ पर हमने kurtosis को भी यहाँ पर देखिए मेजर कर लिया है, kurtosis कितना है देखिए 2.88 की वैल्यू यहाँ पर हमें मिली है, ये लेस देन थ्री है, तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पे कर्व किस तरह का है देखिए platykurtic की फॉर्म में है, चपटे शीर्ष वाला है। तो देखिए स्टूडेंट्स इसी के साथ ही क्वेश्चन कंप्लीट हो जाता है। Thank you.